महासागर विविध प्रकार के दुर्लभ और आकर्षक जीवों का घर हैं। यहाँ समुद्र में पाए जाने वाले दुर्लभ जानवरों के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। नंबर एक, Coelacanth. Coelacanth को अक्सर जीवित जीवाश्म कहा जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि वे लगभग छियासठ मिलियन वर्षों तक विलुप्त हो चुके थे। हालांकि 1938 में दक्षिण अफ्रीका के तट पर एक जीवित Coelacanth की खोज की गई थी, जिससे साबित होता है कि यह प्रजाति अभी भी अस्तित्व में है। Coelacanth की विशिष्ट विशेषताओं में से एक उनके लोबदार पेक्टोरल पंख हैं, जो टेट्रापोड्स के अंगों में पाए जाने वाली हड्डियों और मांसपेशियों के समान होते हैं। Coelacanth गहरे समुद्र में रहने वाली मछली हैं और आमतौर पर समुद्र की सतह से 200 से 700 मीटर की गहराई तक पाई जाती है। वे पानी के नीचे की गुफाओं और चट्टानी घाटियों को पसंद करते हैं। Coelacanth के सिर में एक विशेष अंग होता है, जिसे रोस्ट्रल ऑर्गन कहा जाता है, जिसे इलेक्ट्रोरिसेप्टर माना जाता है। यह अंग उन्हें गहरे समुद्र की गहराई में शिकार द्वारा उत्पन्न विद्युत क्षेत्रों का पता लगाने में मदद करता है। Coelacanth जीवित बच्चों को जन्म देते हैं, जो मछलियों के बीच प्रजनन की एक दुर्लभ विधि है। मादाएं विकासशील भ्रूणों को आंतरिक रूप से ले जाती हैं और प्यूप्स पूरी तरह से विकसित पैदा होते हैं। जीवित Coelacanth की खोज एक महत्वपूर्ण वैज्ञानिक खोज थी, जिसने वर्टिब्रेट्स के विकास में मूल्यवान अंतर्दृष्टि प्रदान की और गहरे समुद्र के इकोसिस्टम की हमारी समझ को चुनौती दी। नंबर दो, GoblinShark. GoblinShark Mitsukurina owstoni विज्ञान के लिए ज्ञात सबसे असामान्य और दुर्लभ शार्क प्रजातियों में से एक है। अक्सर जीवित जीवाश्म के रूप में संदर्भित GoblinShark को एक आदिम प्रजाति माना जाता है, जिसने प्राचीन शार्क पूर्वजों की कई विशेषताओं को बरकरार रखा है। इसकी वंशावली लगभग 125 मिलियन वर्ष पुरानी है, जो इसे वास्तव में एक प्राचीन प्राणी बनाती है। GoblinShark की सबसे विशिष्ट विशेषता इसके अत्यधिक विस्तार योग्य जबड़े हैं, जो शिकार को पकड़ने के लिए बाहर की ओर निकल सकते हैं। इसका लंबा चपटा थूथन तलवार जैसा दिखता है, विशेष सेंसर से लैस है जो आसपास के शिकार द्वारा उत्पादित विद्युत संकेतों का पता लगाने में मदद करता है, जिससे GoblinShark को पूर्ण अंधेरे में भोजन का पता लगाने में मदद मिलती है। GoblinShark की त्वचा सतह के पास रक्त वाहिकाओं की उपस्थिति के कारण अर्धपारभासी और गुलाबी रंग की होती है। यह शार्क को एक गुलाबी रंग देता है। अत्यधिक गहराई पर रहते हुए GoblinShark ने गहरे समुद्र के उच्च दबाव और कम तापमान के लिए खुद को अनुकूलित कर लिया है। GoblinShark की आंखें अपेक्षाकृत छोटी होती हैं, जिससे पता चलता है कि जहां वे रहते हैं वहां अंधेरी गहराइयों में नेविगेट करने और शिकार करने के लिए वे दृष्टि पर कम और अपनी अन्य इंद्रियों जैसे इलेक्ट्रोरिसेप्शन पर अधिक भरोसा करते हैं।
नंबर तीन, DumboOctopus.
DumboOctopus का नाम डिज्नी के पात्र डम्बो द एलिफेंट से लिया गया है, क्योंकि इसके कान जैसे फिन्स डम्बो के कानों से मिलते जुलते हैं। इन फिन्स का उपयोग सुंदर तैराकी के लिए किया जाता है, जो डम्बो के कानों की फड़फड़ाहट के समान होते हैं। DumboOctopus समुद्र की सतह से 3000 से 7000 मीटर 9800 से 23000 फीट नीचे तक की अत्यधिक गहराई में निवास करते हैं। इन्हें सबसे गहराई में रहने वाली ऑक्टोपस प्रजातियों में से एक माना जाता है। अपने कान जैसे फिन्स का उपयोग करते हुए DumboOctopus समुद्र तल के ऊपर मंडराते हुए खूबसूरती से खुद को पानी में आगे बढ़ाते हैं। उनकी तैराकी शैली गहरे समुद्र में एक सौम्य, धीमे नृत्य की याद दिलाती है। अन्य ऑक्टोपस के विपरीत DumboOctopus में आंतरिक या बाहरी आवरण की कमी होती है, जिससे उन्हें नरम, जिलेटिनस शरीर मिलता है। DumboOctopus मुख्य रूप से छोटे क्रस्टेशियंस, मोलस्क और अन्य गहरे समुद्र के जीवों को खाते हैं। उनके आहार में समुद्र तल में रहने वाले शिकार शामिल होते हैं, जहां वे अपने टेंटिकल्स का उपयोग करके शिकार करते हैं। उनके प्रजनन के बारे में विशिष्ट विवरण अन्य ऑक्टोपस प्रजातियों की तरह माना जाता है कि DumboOctopus एक संक्षिप्त संभोग अनुष्ठान के माध्यम से प्रजनन करते हैं, जिसके बाद मादा अंडे देती है, जिनकी वह तब तक रक्षा करती है जब तक कि वे फूट न जाएं। कुछ DumboOctopus बायोल्यूमिनेसेंट क्षमताओं का प्रदर्शन करते हैं, जो उन्हें फोटोफोरस नामक विशेष अंगों का उपयोग करके प्रकाश उत्पन्न करते हैं। यह बायोलुमिनेसेंस संचार और शिकार को आकर्षित करने सहित विभिन्न उद्देश्यों की पूर्ति कर सकता है। नंबर चार, HoodedSeal. HoodedSeal, Cystophora cristata, एक बड़ा और विशिष्ट समुद्री स्तनपायी है जो अपनी फुलाने योग्य नाक की थैली के लिए जाना जाता है। वयस्क नर HoodedSeal को बड़े गुब्बारे जैसी नाक की थैली से आसानी से पहचाना जा सकता है, जिसे वे साथियों को आकर्षित करने और प्रभुत्व स्थापित करने के लिए फुलाते हैं, और वे संभोग के मौसम के दौरान अनोखी ध्वनि निकालते हैं। हुडेड सीलें सर्दियों के अंत या शुरुआती वसंत में पैक बर्फ पर अपने पिल्लों को जन्म देती हैं। पिल्ले एक सफ़ेद कोट के साथ पैदा होते हैं, जिसे वे कुछ दिनों के बाद पिघला देते हैं, जिससे उनका गहरा किशोर फर दिखाई देता है। उनके पिल्लों के बारे में एक दिलचस्प तथ्य यह है कि वे अपने जन्म के दूसरे दिन ही अपना दोगुना वजन हासिल कर लेते हैं। हुडेड सीलें मुख्य रूप से केपेलिन, हेरिंग और स्क्विड जैसी विभिन्न मछली प्रजातियों को खाती हैं। वे कुशल गोताखोर हैं और शिकार की तलाश में 700 मीटर की गहराई तक जा सकते हैं।